गाइज़ आज मैंने एक first aid box बनाया है घर के लिए तो सोचा कि आपको भी बता दूँ कि भैया first aid box में क्या-क्या आपको रखना चाहिए। सबसे पहले जानते हैं फ़र्स्ट एड होता क्या है, यानी प्राथमिक चिकित्सा, यानी जब कभी कुछ चीज़ें अवेलेबल नहीं है, आ, कुछ ऐसी इमरजेंसी चीज़ें जो आदमी के इमरजेंसी टाइम पे काम आ जाए तो उसको एक तरीके से फ़र्स्ट एड कहते हैं, जिसमें कुछ दवाइयाँ रखी जाती है, सर दर्द, बुखार, पेट दर्द, उल्टी, चोट की, कुछ इन प्रकार की दवाइयाँ जो होती है बेसिकली first aid box के अंदर देखने को मिल जाती है। तो आज के इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि first aid box में आपको क्या-क्या दवाएँ रखनी चाहिए और ज़रूरी ज़रूरी दवाएँ बताऊँगा जो आपके सभी प्रकार से काम आ जाएगी। हर दवाई के एक अलग-अलग यूजेस भी बताने की कोशिश करूँगा जिससे आपको ईजिली समझ में आ जाए, जिससे आप फालतू का कूड़ा कबाड़ दवाएँ जो है घर में इकट्ठा ना कर सकें। अब अपना तो medical है तो ये है कि जितनी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी उतना उठा के बाहर हम, हम एक्सचेंज कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका medical नहीं है, आप बाहर से ख़रीद रहे हो तो आपका बजट ज़्यादा बन सकता है अगर आप फालतू की दवाइयाँ जमा करेंगे। तो कुछ दवाइयाँ बताऊँगा जो इमरजेंसी में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल करती है और आपके रात बरात कभी ज़रूरत पड़ जाती है। सो लास्ट तक वीडियो को देखते रहिएगा। देखिए first aid box बनाना है, बॉक्स से मैंने किसी भी चीज़ का ले रखा है और एक सिंपल सा यहाँ पर प्लस का निशान लगा रखा है टेप की मदद से, तो आप कैसे भी बना सकते हो, उसमें कोई ऐसा नहीं कि आपको ये ऐसा ही बनाना है। सो यहाँ से आप खोलते हैं क्या क्या मैंने रखा है वो मैं आपको बताता रहूँगा धीरे धीरे, और अगर आपको नोटिस करना है तो आप नोट भी करते रहिए कि भैया ये ये दवाई आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है। तो पहला दवाई निकालते हैं। सो ये है एक सीनारिस्ट ड्रॉप, जो मैं अगर मेरे छोटी बच्ची अभी एक साल की बच्ची है तो मैंने उस हिसाब से ड्रॉप रखा हुआ है। अगर आपका बड़े बच्चा है तो आप बड़ा रख सकते हैं। सीनारिस्ट ड्रॉप जो एंटी कोल्ड मेडिसिन होता है, इसमें Paracetamol भी होता है। अगर बच्चे को बुखार, जुकाम, खांसी, Cold Flu हो रहा है तो सीनारिस्ट उसमें काफ़ी ज़्यादा काम करेगा एंड बहुत ही बढ़िया तरीके से काम करेगा। जो जो दवाइयाँ मैंने बताई है सारी मैंने ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ आई बटन में, ये सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्रोवाइड कर दूँगा, आप अलग से इनके बारे में भी डिस्क्राइब समझ सकते हैं एंड पूरे डिटेल्स में इनके बारे में समझ सकते हैं। तो सीनारिस्ट ड्रॉप को आप बच्चों के लिए यूज़ कर सकते हैं, पेडियाट्रिक ड्रॉप में आता है, syrup जो आता है थोड़ा बड़े बच्चों के लिए यूज़ होने वाला मेडिसिन होता है। तो आ गया सीनारिस्ट ड्रॉप जो बच्चों के लिए यूज़ होती है। नेक्स्ट आ जाता है दूसरा मेडिसिन हमने लिया है इसमें सिट्राजिन। जो सिट्राजिन एक एंटी एलर्जिक एंटी हिस्टामाइन होता है। जैसे कि कई बार लोगों को किसी घर में कीड़ा वीड़ा काट लिया या अचानक से चकत्ते निकल जाते हैं, हाइप्स जिसको बोलते हैं, या फिर किसी को छींकें आनी शुरू हो गई है धूल मिट्टी सफाई सफाई करते हुए, तो रात बरात आप सिट्राजिन का यूज़ कर सकते हैं। एंटी एलर्जिक मेडिसिन होता है जो बेस्ट यूज इसका होता है। दूसरा नेक्स्ट मेडिसिन हमने लिया है एक खांसी का syrup आप रख सकते हो, ये ड्राई कफ के लिए होने वाला syrup है, आप बलगम वाली खांसी के लिए भी रख सकते हो। तो मुझे ज़रूरत नहीं है तो इमरजेंसी के लिए मैंने रख दिया है फ़िलहाल। आप इस syrup को रख सकते हैं, ये नॉर्मल सा है, दवाई के बारे में आप समझ सकते हैं। ये मैं बता रहा हूँ आपको क्या क्या है। खांसी का syrup आप यूज़ रख सकते हैं, ज़रूर रखिएगा सूखी खांसी के लिए। ये बेसिकली क्या होता है, एलर्जिक वगैरह खांसी में भी काम कर जाता है। नेक्स्ट हमने इसमें क्या रखा है, एक एक और अनेक syrup आता है vomikind. बेसिकली इसमें ऑन्डासेट्रॉन होता है जो बच्चों के लिए उल्टी में यूज़ होने वाला syrup होता है। ये थर्टी एम एल का है, vomikind के नाम से मिल जाता है, जो बच्चे की उल्टी को, या जो कभी बार होता है ना बच्चा खाता ही उल्टी करने लग जाता है या दूध गिराने लगता है पीते ही, तो उसमें इसका यूज़ किया जा सकता है। लेकिन दवाइयाँ जो होती है बच्चों की हमेशा doctor के कंसल्ट के साथ ही लेनी चाहिए। ये इमरजेंसी के लिए आपको बता रहा हूँ कि ये दवाई आप रख सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है इसमें कैलामाइन। कैलामिन लोशन को आप रख सकते हैं। कैलामिन लोशन बेसिकली होता क्या है, जब कई बार क्या होता है बच्चों में घमौरियाँ हो जाती है या दाने निकलने शुरू हो गए हैं, तो उसमें आप कैलामिन का यूज़ कर सकते हैं। एक बेस्ट लोशन होता है, एंटी एलर्जिक वगैरह सब कुछ इसमें देखने को मिल जाता है। जिंक ऑक्साइड, ग्लिसरीन वगैरह या इस तरीके के लोशन जो होते हैं इसमें यूज़ होता है। दाने वगैरह के लिए, फुंसी के लिए, या बच्चों के रैशेज़ ही हो रहे हैं तो उसमें भी कैलामाइन जो होता है वो यूज़ किया जा सकता है। इसके बाद आ जाती है एक गर्म पट्टी, यानी जो ये आती है इस तरीके से आप इसमें रख सकते हैं। दर्द में, सूजन में, कभी मोच लग गया या क्रैप बैंडेज होती है बेसिकली गर्म पट्टी जिसको आम भाषा में कहते हैं, कभी पैर मुड़ गया, मोच आ गई, सूजन आ गई, तो उसमें आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है इसी के साथ ही एक झंडू बाम, जो घर में हमेशा होना ही चाहिए। Cold, headache and back pain वगैरह में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट आ जाता है इसके बाद हमने लिया है Paracetamol, जो फेमस दवाई है बच्चों के बुखार के लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बच्चों में बुखार वगैरह या कहीं पर बच्चा बार बार रो रहा है तो उसमें भी यूज़ किया जा सकता है। इसके बारे में ज़्यादा बताने की वैसे ज़रूरत नहीं पड़ती है। नेक्स्ट आ जाता है इसमें डोमिपिड ड्रॉप, डोमपेरिडोन ड्रॉप उल्टी के लिए भी यूज़ होता है एंड पेट में एसिड वगैरह के लिए यूज़ किया जा सकता है बच्चों में। नेक्स्ट आ जाता है इसके बाद हमने लिया है बच्चों के लिए ही एक मुगली गुट्टी, जो ज़रूरत पड़ जाती है। कई बार बच्चों में होता है ना, ये भी दूध वगैरह के लिए काम आता है, बच्चा उल्टी करता है या पेट दर्द बता रहा है तो उसमें यूज़ करवा सकते हैं आप मुगली गुट्टी को। इसके बाद हमने लिया है एक ड्रॉप टी नाइन्टी एट, जिसमें Paracetamol है, जो बच्चों के लिए ही यूज़ किया जाता है, बुखार के लिए, बदन दर्द वगैरह किसी में भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। एंटी पैरेटिक एनाल जैसे कि ये दवाई होता है। नेक्स्ट आ जाता है इसके साथ ही हमने देखा है यहाँ पर दो सिरिंज। अब मैं तो इंजेक्शन लगाना जानता हूँ तो मैंने दो सिरिंज रखी है ताकि मुझे पेन किलर इंजेक्शन का इसमें ज़रूरत पड़ सकता है, तो मैं वो भी बताऊँगा आगे। दो सिरिंज आपको रखनी चाहिए। एक सीजर आपको इसमें रख सकते हैं। इसके बाद आ जाता है एक ये जेल, जो पेन रिलीफ जेल होता है, जो मोच के लिए, दर्द के लिए, चोट लग गया है, सूजन आ गई है अचानक से, तो इसको लगाकर आप इसके साथ गर्म पट्टी बांध सकते हैं। जब कभी मोच वगैरह आ जाती है तो ये बेस्ट काम करेगा, पेन रिलीफ जेल है ये। इसके बाद ये भी एक जेल है, वोलिनी का रखा हुआ है हमने। एक इंजेक्शन आता है, ये dynapar injection है, पेन के लिए यूज़ होता है। कई बार होता है ना रात को बहुत ज़्यादा दर्द हो गया, पेट में दर्द हो गया, या पथरी का दर्द हो गया, किसी भी चीज़ दर्द में आप dynapar injection का यूज़ कर सकते हैं। पेट दर्द वगैरह सभी प्रकार के दर्द में यूज़ किया जा सकता है, इसीलिए मैंने ये सीरिंज भी इसमें डाली हुई है। इसके बाद एक आई ड्रॉप जो आप कोई भी रख सकते हैं, कई बार आंखों में रात को चाहिए होता है सो उसमें यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद आ जाता है ये क्रीम, एंटी फंगल क्रीम है, खुजली वगैरह में भी इजीली काम आ जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है पोविडोन आयोडीन लोशन, या क्रीम कहें, इसको यूज़ कर सकते हैं आप। आ, कभी चोट लग गया, कट गया, फट गया तो उसमें आप यूज़ कर पाएंगे। फोविडिन या सिप्लाडिन आता है, betadine आता है, उसके नाम से भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट क्रीम आ जाता है इसमें बर्न हिल, जलने पर इसको यूज़ किया जा सकता है, जलने पर, कटने पर भी इसको यूज़ किया जा सकता है। अब बर्न हिल क्यों, इसमें सिल, सिल्वर नाइट्रेट होता है एंड क्लोरोहेक्साडाइन होता है। अब जो सिल्वर एक्स जेल आता है वो भी अच्छा है, उसमें सिल्वर एक्स नाइट्रेट होता है प्लेन। तो बर्न हिल का मुझे अच्छा रिजल्ट लगता है तो मैंने बर्न हिल रखा है। जलने पर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। होता है ना कई बार घर में आ, कभी कुछ काम कर रहे हो आप, जल गया या गैस वगैरह कुकर वगैरह से जलता रहता है तो उसमें यूज़ किया जा सकता है। एक आता है ये एंटीसेप्टिक या कहीं सैवलॉन का आप यूज़ कर सकते हैं। क्लोरहेक्सिडाइन ग्लूकोनेट होता है बेसिकली, ये घाव वाव साफ़ करने के लिए कई बार हो जाता ना, छोटा मोटा कट लग गया तो उसको साफ़ करके आप क्रीम को अप्लाई कर सकते हैं। बस इसके बाद आ जाता है बैंडेड, जो आप कई बार चोट लग गया या कट गया उसमें आप इसको चिपका सकते हैं। इसके बाद ये दो बैंडेज इस प्रकार से रख सकते हैं। पट्टी आती है बांधने के लिए, चोट वगैरह लग गया इमरजेंसी में काम कर सकते हैं इसका। इसके बाद एक माइक्रोपोर, पट्टी को चिपकाने के लिए या किसी भी चीज़ में काम कर जाता है चिपकाने के लिए बेसिकली ये दवाई है। इसके बाद आ जाता है इनो, एसिड के लिए यूज़ किया जा सकता है। इसके बाद आप गैसोफास्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। एंड इनो तो घर में चाहिए होता है, कई बार भटूरे वटूरे बनाने के लिए इसको <laughs> यूज़ किया जाता है अधिकतर घर में। एंड एसिडिटी के लिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब आ जाता है ये एक इंजेक्शन, ये है आपका पायरिनोम इंजेक्शन जो उल्टी के लिए यूज़ किया जाता है। कई बार होता है ना कि टैबलेट खाते ही उल्टी हो जाती है, दवाएं खाना खा रहे हैं उल्टी हो जा रही है, तो उसके बाद इंजेक्शन को आईवी इसको दिया जाता है। इसीलिए मैंने दो सिरिंज दो इंजेक्शन इसमें डाले हुए हैं। उसके बाद आ जाती है टैबलेट्स के बारे में। एसिक्लोफेनेक Paracetamol, जिसको आप Zerodol P के नाम से जानते हैं, उसको रख सकते हैं। सर दर्द, बुखार, बदन दर्द में काम कर जाएगा, लगभग सभी काम में चल जाता है। इसके बाद हमने रखी है एक ये tablet Vomikind M D four ondansetron, उल्टी के लिए, एडल्ट के लिए यूज़ करने वाली दवाई है। चूज़ कर आप यूज़ कर सकते हैं, अगर उल्टी वगैरह का मन हो रहा है या उल्टी हो रही है उसमें यूज़ किया जा सकता है। अगर टैबलेट से ना रुके तो आप इंजेक्शन का यूज़ कर सकते हैं। ओंडम इंजेक्शन या पैरानॉर्म इंजेक्शन का यूज़ किया जाता है आईवी के तौर पर। एक हमने रखा है pantop dsr, जिसमें पेंटोप्राजोल प्लस डोमपेरिडोन होता है, जो गैस, एसिडिटी, उल्टी का मन हो रहा है, मितली का मन हो रहा है, उसमें यूज़ किया जाता है। कई बार ओवर डाइट खा लेते हो आप तो उसमें ईजिली आप यूज़ कर पाएंगे। नेक्स्ट आ जाता है निमोसलाइड Paracetamol, तेज़ बुखार के साथ ठंड लगकर बुखार आना, तो निमोसलाइड उसमें काम करता है एंड बहुत बढ़िया काम करता है बुखार में, आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए कई लोग कहेंगे कि एसिक्लोफेनेक और Paracetamol तो दोनों सेम है। एक्चुअली होता क्या है, जब कभी हाई ग्रेड फीवर आता है तो उसमें मेफ्टाल जो ये होता है, सॉरी निमोसलाइड होता है, उसमें बेस्ट काम करता है। एसिक्लोफेनेक नॉर्मल बुखार में चल जाता है। दोनों ही बुखार के लिए आप यूज़ कर सकते हैं, इमरजेंसी में काम कर जाएंगे। और अगर दर्द और सूजन बढ़ रही है तो एसिक्लोफेनेक उसमें काम कर जाएगा। चोट में लग गया तो आप एसिक्लोफेनेक को यूज़ करें, बुखार के लिए आप निमोसलाइड Paracetamol का यूज़ कर सकते हैं। सो अच्छी टैबलेट है, सुमो के नाम से भी आपको ब्रांड नेम से आपको मिल जाएगा, वो भी आप यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट आ जाता है Meftal spas, जो पेट दर्द के लिए यूज़ होने वाली दवाई होती है, महिलाओं में पुरुषों में दोनों में ही यूज़ किया जा सकता है। इसके बाद आता है एक एंटी कोल्ड टैबलेट हमने रखा है इसमें, जिसमें कोल्ड के लिए यूज़ किया जाता है, जुकाम वगैरह के लिए आप इसका यूज़ कर पाएंगे। सो एक आ जाती है एक कालपोल, पैरासीटामोल है, बुखार में इमरजेंसी के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। दो हमने इसमें रखे हैं इलेक्ट्रॉल, जो डिहाइड्रेशन को बचाने के लिए, या कई बार क्या होता है बीपी वगैरह कम हो जाता है या मोशन बहुत ज़्यादा हो गए हैं तो उसमें आप इसका यूज़ कर सकते हैं, मोशन से बचने के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। एक हमने रखी है डोमपेरिडोन टैबलेट उल्टी को रोकने के लिए। एक हमने रखा है destrol, जो दस्त को रोकने में मदद करता है। दस्त बहुत ज़्यादा हो रहा है तो इलेक्ट्रॉल का यूज़ करें। अब इमरजेंसी के तौर पर है तो इमरजेंसी में तो आप इसका यूज़ कर ही सकते हैं, एक से दो खुराक में रुक जाता है, उसके बाद आप डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। एक हमने रखा है इसमें हेल्थ के पाउच। कई बार होता है ना कि घर में ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा डाउन हो जाता है, जिसमें चक्कर आना, उल्टी का मन होना शुरू हो जाता है, तो हेल्थ ओके तुरंत पिलाइए, तुरंत आपका बीपी जो होता है बढ़ जाता है। या वीकनेस महसूस हो रही है तो उसमें एक गिलास पानी के साथ हेल्थ ओके का यूज़ किया जाता है। एंड चार गोलियाँ हमने रखी है कैस्टोफिन, पेट साफ करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। तो लगभग ये थी सारी दवाइयाँ जो मैंने रखी है एंड सारी सारी दवाई बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है एंड आपको समझ में आ गया होगा क्या क्या दवाइयाँ मैंने बताई है। एक मैं इसका लिस्ट बना दूंगा, अगर मुझे टाइम मिला तो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा क्या क्या दवाइयाँ आप रख सकते हैं। यानी आपको अगर सुनना है, आप अच्छे से समझ गए होंगे क्या क्या, वीडियो को पूरा देखिएगा तो पूरी चीज़ें समझ में आ जाएगी क्या क्या दवाएँ मैंने बताई है। साथ में आपको यूज़ भी इनके बता दिए हैं। तो फर्स्ट एड में ज़्यादातर ये दवाइयाँ रखनी चाहिए, फालतू का कूड़ा कबाड़ ना रखें, घर में फालतू का जमा हो जाएगा और फालतू का खर्चा भी आपका आ जाएगा। एंड फर्स्ट एड का मतलब यही है कि बलिया आपको इमरजेंसी में रोकना है, रात को हो गया, कभी अचानक घर में हो गया, आप हॉस्पिटल थोड़ा दूर है तो तुरंत ये चीज़ें अपनाइए एंड बिल्कुल परफेक्टली हो जाएगा। एंड जानकारी ज़रूर लीजिएगा फार्मासिस्ट, अगर आपको medical रिलेटिव जानकारी नहीं है तो जहाँ से आप ये दवाइयाँ लीजिए उनको बोल दीजिए भाई इनके पीछे जो है ना वो लिख दीजिएगा। जैसे इसमें मैंने लिख रखा है ना, अब वो तो मुझे जानकारी ज़्यादा है तो घर में थोड़ा इतना लोगों को पता नहीं होता है, आ, तो मैं इजीली बता सकता हूँ यार उसमें मैंने लिखा है तो वो आप पढ़ लीजिए और काम आपका चल जाएगा। तो ये दवाएँ आपको ज़रूर रखनी चाहिए अपने घर में फर्स्ट एड के तौर पर, आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। सो उम्मीद करूँगा आज का वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो अच्छा लगा लाइक जरूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग वीडियो को शेयर ज़रूर करें ताकि और लोगों को भी ऐसी जानकारी मिल सके और वो भी अपने घर में एक first aid box जो होता है इमरजेंसी के तौर पर रख सकें। सो मिलता है अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद एंड जय भारत।